सो हाय एवरीवन, आप सभी का एक और वीकली वेबिनार एपिसोड में स्वागत है। सो आज की इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग अगेन उन्हीं पेयर्स के बारे में डिस्कस करेंगे जो हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था। लाइक इसमें से हम लोग चार पेयर के बारे में डिस्कस किया था, उसमें से एक गोल्ड था, एक बैंक निफ्टी का चार्ट था और एक यूरो यूएसडी और एक जीबीपी यूएसडी। तो इन्हीं चार पेयर्स के बारे में हम लोग अगेन डिस्कस करेंगे, देखेंगे क्या कुछ सेटअप बन सकता है नेक्स्ट वीक में, क्या कुछ सिनेरियो होंगे, क्या कुछ हम लोग सेटअप तैयार कर सकते हैं नेक्स्ट वीक के लिए। सो वीडियो इंटरेस्टिंग होगी, आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी, नॉलेजेबल वीडियो होगी। अगर आप लोग अपने चार्ट पे नेक्स्ट वीक के लिए सेटअप तैयार करना चाहते हो तो आप लोगों के लिए हेल्पफुल वीडियो होगी। सो वीडियो आप लोग लास्ट तक देखना, वीडियो इंटरेस्टिंग होगी। सो बिना टाइम वेस्ट किए गाइस हम लोग फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So first of all guys हम लोग गोल्ड के चार्ट पे हैं और बिना टाइम वेस्ट किए गाइस हम लोग पंद्रह मिनट के ही चार्ट से यहाँ पर देखते हैं कि नेक्स्ट वीक में हम लोगों को क्या कुछ सेटअप बन सकता है। और आप लोगों को पता है कि गोल्ड अभी बुलिश मोमेंटम में है, बुलिश है, मार्केट अप ट्रेंड में जा रही है। तो हम लोगों को अप ट्रेंड की यहाँ पर जो सेटअप है वो देखनी चाहिए, सेटअप तैयार करनी चाहिए। तो नेक्स्ट वीक के लिए गाइस यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो ये मेरी पर्सनल जो ड्राइंग है ये मैं खुद करके रखा हूँ अपने चार्ट के ऊपर। तो आप लोग भी यहाँ पर देखो, सबसे पहले आप लोगों को मैं दिखाता हूँ कि नेक्स्ट वीक में क्या कुछ सिनेरियो बन सकता है। सो आप लोग यहाँ पर देखो, मार्केट ने break of stracture किया था, break of stracture किया और उसके बाद मार्केट ने यहाँ पर ये एक इंड्यूसमेंट था, इसको लिया, मार्केट का हाई कंफर्म हुआ, अगेन break of stracture हुआ। अब मार्केट का अगेन मोमेंटम क्या हो सकता है? अब अगर आप लोगों को सेटअप तैयार करना है गोल्ड के चार्ट पे तो आप लोग वेट करना कि मार्केट इस वाले इंड्यूसमेंट को कलेक्ट करे, जो कि कंपलसरी है। break of stracture हुआ है मार्केट का, ये पॉइंट इंड्यूसमेंट है, तो अगेन मार्केट कुछ इस तरह से आती है, इसको कलेक्ट करती है और यहाँ इस वाले एक्सट्रीम वाले poi के आसपास आती है, तो डेफिनेटली आप लोग यहाँ से बाई की सेटअप तैयार कर सकते हो चोक एंड ob के बेसिस पे। सो गोल्ड में ये एक सिनेरियो है गाइस, आप लोग अपने हिसाब से इसको देख लेना। अगर मार्केट ओपन होने के बाद डाउन आती है और इंड्यूसमेंट लेती है तो आप लोग यहाँ से अगर स्वीप भी कर देती है तो आप लोग एंट्री ले सकते हो। अगर स्वीप नहीं करती है इंड्यूसमेंट को, मार्केट अगेन फॉल करती है डाउन साइड की तरफ ही, तो आप लोग इसके लिए वेट करना कि इस वाले poi में मार्केट इंटर करे, देन आप लोग बाई साइड की एंट्री ले सकते हो। और अगर मार्केट इसको नहीं लेता है, इस वाले इंड्यूसमेंट को नहीं लेता है, तो आप लोग क्या कर सकते हो, तो आप लोग यहाँ पर देखो, सबसे पहले मार्केट अगर इसको नहीं लेती है तो मार्केट अगेन ऊपर जाएगी, फिर मार्केट का कोई इंड्यूसमेंट क्रिएट होगा लाइक यहाँ पर और यहाँ पर। अगर इसको नहीं लेती है तो फिर से मार्केट कोई ना कोई इंड्यूसमेंट यहाँ पर क्रिएट करेगी और अगर मार्केट जब अपना इंड्यूसमेंट फाइनली कलेक्ट कर लेगी यहाँ पर कुछ इस पॉइंट पे, तो आप लोग यहाँ से कोई poi ड्रॉ करना, order block ड्रॉ करना, उसके बेसिस पे आप लोग एंट्री ले सकते हो। सो ये कुछ सेटअप बन सकता है गाइस। अगर मार्केट ओपन होने के बाद डाउनफॉल करती है तो आप लोग इस इंड्यूसमेंट के लिए वेट करना। अगर मार्केट फॉल ना करके अप साइड जाती है, कोई इंड्यूसमेंट क्रिएट करती है, तो फर्स्ट लो लेने देना, देन आप लोग अपने हिसाब से एंट्री को फाइंड आउट कर सकते हो। तो गोल्ड में कुछ ये सेटअप बन रहा है, कुछ ये सिनेरियो है अप साइड के लिए। अभी गाइस हम लोग नेक्स्ट पेयर के बारे में बात करते हैं, तो ये है जीबीपी यूएसडी का चार्ट और इसमें गाइस हम लोग देखते हैं कि नेक्स्ट पेयर में क्या कुछ सेटअप बन सकता है हमारे लिए। सो अभी गाइस अगर आप लोग देखोगे तो जीबीपी यूएसडी का जो चार्ट है वो भी एक बुलिश मोमेंटम में है, मार्केट इसमें भी अप ट्रेंड जा रही है। तो हम लोगों को अप ट्रेंड की एंट्री को यहाँ पर फाइंड आउट करनी चाहिए। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देखो गाइस, मार्केट ने break of stracture किया, मार्केट ने break of stracture किया तो मार्केट का जो मेजर लो था वो कंफर्म हो गया था। अब अगेन मार्केट को अगर अपना ट्रेंड कंटिन्यू करना है तो मार्केट को इंड्यूसमेंट लेने के बाद अगेन एक नया break of stracture करना होगा। बट उससे पहले मैं आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पर समझाता हूँ। मार्केट ने यहाँ पर देखो गाइस, जब ब्रेक किया, break of stracture किया, उससे पहले गाइस मार्केट का ये जो कैंडल था, इस कैंडल ने क्या किया, मार्केट ने इसके हाई की liquidiy को स्वीप किया और इस कैंडल ने यहाँ तक लो लगाया। तो मार्केट अभी भी कंप्लीटली break of stracture नहीं हुआ है। आप देखोगे तो मार्केट ने सेकंड कैंडल से ये पॉइंट break of stracture किया। तो break of stracture होने के बाद हम लोग फर्स्ट लो देखते हैं इंड्यूसमेंट के लिए। तो जो फर्स्ट लो था गाइस कुछ इस लेवल पे था मार्केट का। तो यहाँ पर जब मार्केट अगेन दोबारा लौट कर आई तो मार्केट ने इसको ब्रेक नहीं किया, अगेन मार्केट ऊपर की साइड चली गई और अगर आप लोग देखोगे तो ये हाई अगेन ब्रेक हो गया। तो आप लोग देखो ये ब्रेक हो गया। अब हम लोगों को जब ये हाई ब्रेक हो गया तो कुछ इस लेवल पे हमारा ये मेजर इंड्यूसमेंट बन गया। उससे पहले गाइस अगर आप लोग देखोगे तो मार्केट में ये एक कैंडल पड़ी है जिसने इसके कैंडल का जो लो है वो ब्रेक किया है, तो ये हमारा एक माइनर इंड्यूसमेंट बन गया। तो इसको हम लोग as a minor inducement mark करेंगे। सो, आप लोग यहाँ पर देखो गाइस, मार्केट ने प्रॉपर इसी इंड्यूसमेंट को स्वीप किया है। यहाँ पर आप लोग देखो ये पॉइंट हमारा इंड्यूसमेंट था, इसको मार्केट ने प्रॉपर स्वीप किया। स्वीप देने के बाद क्लोजिंग भी ऊपर की और यहाँ से मार्केट अभी क्या कर रही है, अप साइड की तरफ रन कर रही है। तो हम लोग नेक्स्ट वीक के लिए क्या प्लान कर सकते हैं? देखो सबसे पहले तो मार्केट अगर अप साइड जाना चाहती है तो इसको जाने देना। अगर मार्केट ओपन होने के बाद नेक्स्ट वीक में कुछ इस तरह से आती है और इस वाले लो को अगेन ब्रेक करती है और इसके आसपास poi में आती है, इस वाले order block में आती है, तो डेफिनेटली आप लोग गाइस यहाँ से एक अप ट्रेंड की एंट्री ले सकते हो। बट मार्केट अगर फॉल नहीं करती है, अगेन मार्केट अप साइड की ऊपर जाती है तो ये हमारा प्रॉपर break of stracture हो जाएगा। फिर आप लोग क्या कर सकते हो, देखो यहाँ पर जब break of stracture हो जाएगा, अगर इस तरह मार्केट ऊपर की साइड चली जाती है तो आप लोग वेट करना कि मार्केट में कोई यहाँ पर इंड्यूसमेंट मार्केट कलेक्ट करे, वो आए नीचे की साइड, अगेन कुछ इस वाले poi के आसपास आए तो आप लोग यहाँ से एंट्री कर सकते हो बाई साइड की। तो ये कुछ सिनेरियो है गाइस जीबीपी यूएसडी के चार्ट पे, आप लोग देख सकते हो, अपने हिसाब से इसको मैनेज कर सकते हो, चार्ट को सेटअप कर सकते हो नेक्स्ट वीक के लिए। अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर बताऊँ तो अगर मार्केट इसको ब्रेक कर देती है तो ब्रेक करने के बाद हमारा जो हाई प्रोबेबिलिटी वाली poi है कुछ इस लेवल पे, इसके आसपास अगर आती है मार्केट तो डेफिनेटली आप लोग यहाँ से बाई का सेटअप ले सकते हो, बाई की एंट्री ले सकते हो। तो ये कुछ सेटअप है गाइस जीबीपी यूएसडी के चार्ट पे, तो आप लोग इसको अपने हिसाब से थोड़ा अच्छे से एनालिसिस कर लेना। सो नेक्स्ट पेयर के बारे में बात करें गाइस तो ये है यूरो यूएसडी का चार्ट और मैं 15 मिनट के चार्ट पे हूँ और मैंने गोल्ड और जीबीपी यूएसडी को भी 15 मिनट के चार्ट पे ही एनालिसिस करके दिखाया है। सो अभी मैं गाइस हूँ 15 मिनट के चार्ट पे और देखते हैं कि यूरो यूएसडी के चार्ट पे हम लोगों को नेक्स्ट वीक में क्या कुछ सेटअप, क्या कुछ सिनेरियो देखने को मिल सकता है। So first of all guys आप लोग यहाँ पर देखो मार्केट ने इसको ब्रेक किया, break of stracture हुआ, हमारा लो कंफर्म हुआ। अब break of stracture करने से पहले मार्केट में क्या था, यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो प्रॉपर मार्केट का यहाँ पर break of stracture हुआ। ये सभी क्या थे, बिग थे, मार्केट ने प्रॉपर बिग से लिक्विडिटी स्वीप किए, यहाँ पर प्रॉपर break of stracture हुआ है। अब यहाँ पर जब break of stracture हुआ तो मार्केट में ये एक हमारा इंड्यूसमेंट पॉइंट था, क्योंकि मार्केट break of stracture करने से पहले ये एक आ, अपना पुल बैक लिया था, क्योंकि यहाँ पर हाई ब्रेक हो गया था तो ये हमारा प्रॉपर एक इंड्यूसमेंट लेवल का पुल बैक था। तो ये हमारा एक मेजर इंड्यूसमेंट था। अब अगेन आप लोग देखोगे तो यहाँ पर हमारा माइनर इंड्यूसमेंट था, क्योंकि मार्केट ने इसके पिछले कैंडल का अपना जो लो था वो ब्रेक कर दिया था, तो ये एक माइनर इंड्यूसमेंट था। तो मार्केट ने प्रॉपर अपना माइनर इंड्यूसमेंट ले लिया है और मार्केट अभी क्या कर रही है, अप साइड की तरफ रन कर रही है, मतलब कि अप साइड की तरफ जा रही है। तो आप लोग देखो, अगर आप लोगों को नेक्स्ट वीक के लिए सेटअप तैयार करना है तो आप लोग यहाँ पर अभी क्या कर सकते हो। सो हम लोग सिनेरियो को देखें तो सबसे पहले आप लोग ये देखो कि अगर आप लोगों को बाई साइड की एंट्री लेनी है तो आप लोग वेट करना कि मार्केट इस वाले लो को डेफिनेटली ब्रेक करे, कुछ इस तरह से आए। और ये वाली जो poi है गाइस, ये हमारी प्रॉपर एक poi पड़ी है, इसको हम लोग मार्क कर सकते हैं और इसमें आने के बाद आप लोग प्रॉपर अप साइड की एंट्री ले सकते हो, कुछ इस लेवल तक का आप लोग अपना टारगेट रख सकते हो। अगर मार्केट, मैं आप लोग को यहाँ पर दिखाता हूँ, अगर मार्केट डाउनफॉल नहीं करती है, ये अप साइड की तरफ चली जाती है तो ये हमारा प्रॉपर break of stracture हो जाएगा। अब अगेन आप लोग क्या कर सकते हो, सबसे पहले आप लोग ये देखना कि मार्केट किसी इंड्यूसमेंट को करेक्ट करे, लाइक यहाँ पर अगर break of stracture करेगी तो मार्केट पुल बैक लेगी और वही पुल बैक जो होगा हमारा फर्स्ट लो होगा वो इंड्यूसमेंट हो जाएगा, तो मार्केट उसको लेती है। तो आप लोग इस लेवल के आसपास की लेवल के आसपास देख सकते हो कुछ एंट्री, या फिर आप लोग ये वाला लेवल वेट कर सकते हो क्योंकि ये एक हाई प्रोबेबिलिटी वाली poi है। तो आप लोग कुछ इस तरह से यूरो यूएसडी के चार्ट में भी सेटअप को तैयार कर सकते हो। अगर मार्केट नेक्स्ट वीक में ओपन होने के बाद कुछ इस तरह से आती है, इस वाले लो को लेती है, तो आप लोग इसी में बाइक एंट्री को देख सकते हो। और अगर मार्केट ओपन होने के बाद break of stracture कर देती है तो नेक्स्ट आप लोग इंड्यूसमेंट के लिए वेट करना, उसके बाद आप लोग कुछ प्लान कर सकते हो। सो ये है गाइस सेटअप यूरो यूएसडी के चार्ट पे नेक्स्ट वीक के लिए क्या कुछ सेटअप है ये मैंने आप लोगों को बता दिया। सो आप लोग अपने हिसाब से देख लेना, अपने हिसाब से इसको देख के आ, अपने चार्ट पे ड्रॉ कर लेना। सो, अभी गाइस हम लोग आ चुके हैं बैंक निफ्टी के चार्ट पे और चलिए यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि नेक्स्ट वीक के लिए क्या कुछ सेटअप, क्या कुछ सिनेरियो बन सकते हैं। सो, अगर आप लोगों को याद होगा गाइस तो मैंने दो वीकली वेबिनार की वीडियो डाले हैं जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि आप लोग गोल्ड सॉरी यहाँ पर बैंक निफ्टी को यहाँ से सेल कर सकते हो और टारगेट ये ले सकते हो। अगेन जब मैंने दूसरी वीडियो डाली थी तो मैंने ये बताया था कि इस इंड्यूसमेंट को लेने देना मार्केट को पंद्रह मिनट के चार्ट पे और यहाँ से आप लोग सेल कर सकते हो। बस मार्केट ने क्या किया, यहाँ पर लिक्विडिटी स्वीप की है, स्टॉप लॉसेस को लिया है, बट मार्केट ने प्रॉपर आप लोगों को जो टारगेट दिया यहाँ पर प्रॉपर टारगेट दिया। मैंने यहाँ से बताया था कि आप लोग सेल करना, टारगेट ये रख लेना, डेफिनेटली मार्केट आप लोगों को देगा। तो प्रॉपर मार्केट ने यहाँ से फॉल किया और आप लोगों का जो टारगेट था वो प्रॉपर दिया। अब अगेन हम लोग नेक्स्ट वीक के लिए क्या कुछ प्लान कर सकते हैं, तो सबसे पहले गाइस आप लोग देखो मार्केट में ये एक की लेवल है जिसको मार्केट प्रॉपर फॉलो कर रही है। सबसे पहले मार्केट यहाँ पर आई, इसके आसपास जब यहाँ से ऊपर गई, यहाँ तक आई तो मार्केट ने यहाँ से बाउंस किया। फिर अगेन मार्केट ने इसको प्रॉपर ब्रेक किया, फिर मार्केट ब्रेक करने के बाद इसमें कंसोलिडेट हुई, मतलब कि यहाँ पर मार्केट इस वाले जोन को प्रॉपर फॉलो कर रही थी डाउन साइड जाने के लिए, तो मार्केट प्रॉपर डाउन साइड आई। फिर मार्केट ने प्रॉपर ब्रेक किया, मार्केट प्रॉपर ब्रेक करने के बाद यहाँ पर फिर से यहाँ पर इस जोन को फॉलो करने लगी ऊपर जाने के लिए। तो ये हमारा जो पॉइंट था ये supply to demand, demand to supply की तरह काम कर रहा था। तो प्रॉपर मार्केट यहाँ पर फिर से डिमांड में आने के बाद ऊपर गई बट फेल हो गई, ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद अगेन मार्केट जो हमारा डिमांड था वो अब सप्लाई की तरह काम करने लगा। देखो यहाँ पर मार्केट आई, टच हुई, नीचे आई, टच हुई, नीचे आई, टच हुई, नीचे आई, तो ये अभी सप्लाई का काम कर रहा है और मार्केट प्रॉपर अभी इसी लेवल में है। तो आप लोग यहाँ पर कुछ प्लान कर सकते हो, बट अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ क्या करना है। break of stracture यहाँ पर हुआ है और मार्केट में ये एक पॉइंट था इंड्यूसमेंट। सबसे पहले मैं मार्क कर देता हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आए। ये हुआ था break of stracture और ये था हमारा इंड्यूसमेंट। अब मार्केट में अगर आप लोगों को प्रॉपर सेल की एंट्री लेनी है तो आप लोग देखो मार्केट सेल की एंट्री ले सकते हो क्योंकि मार्केट अभी डाउन ट्रेंड में है। पंद्रह मिनट की स्ट्रक्चर के हिसाब से देखोगे तो ये प्रॉपर डाउन ट्रेंड में है। और अगर आप लोगों को सेल की एंट्री लेनी है, सबसे पहले मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, ये डिलीट कर देता हूँ। अगर आप लोगों को सेल की एंट्री लेनी है तो यहाँ पर देखो ये इंड्यूसमेंट लिया है और ये एक लिक्विडिटी एरिया थी जिसको मार्केट ने प्रॉपर ले लिया है क्योंकि ये इक्वल हाई थे।
अब यहाँ पर इसको ब्रेक कर दिया है। अब यहाँ पर हमारा ये एक poi बन रहा है जो कि इसके आसपास अगर मार्केट आती है तो आप लोग डेफिनेटली यहाँ से सेल कर सकते हो और रिसेंट लो आप लोग टारगेट कर सकते हो। तो ये गाइस बैंक निफ्टी के चार्ट में प्रॉपर जो हमारा सेटअप बन रहा है सेल साइड का, वो यहाँ पर आप लोगों के साथ मैंने शेयर कर दिया है। अगर आप लोग सेल साइड की एंट्री लेना चाहते हो नेक्स्ट वीक में तो इस जोन में आने का वेट करना मार्केट का, तो आप लोग प्रॉपर अच्छी खासी एंट्री फाइंड आउट कर सकते हो। और स्टॉप लॉस आप लोग इसके ऊपर ही रखना, क्योंकि ये हमारा जो स्विंग हाई है इसके ऊपर ही अपना स्टॉप लॉस रखना। सो ये कुछ सेटअप बन रहा है इस सेल साइड की बैंक निफ्टी के चार्ट में, तो आप लोग अपने हिसाब से और अच्छे से इसको एनालिसिस करके देख लेना, शायद आप लोगों को और अच्छे से समझ में आए। सो ये कुछ सिनेरियो हैं गाइस बैंक निफ्टी के चार्ट में। बाकी मैंने गोल्ड, यूरो और जेबीपीयूएसडी में प्रॉपर बता दिया कि क्या करना है आप लोगों को, कहाँ से क्या लेवल देखना है। सो बस इस वीडियो के अंदर इतना ही कुछ था। I hope कि आप लोगों को सभी सेटअप, सभी सिनेरियो समझ में आ गए होंगे। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो एंड TELEGRAM को भी ज्वाइन कर सकते हो। तो बस इस वीडियो के अंदर इतना ही कुछ था। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।